दोस्तो वीडियो इंपॉर्टेंट है कमालिका चंदा की टाप लेबल की सिरीज से रिलेटेड आज मैं बात करने वाला हूँ कुछ भाई मुझसे पूछ रहे हैं तो मैंने सोचा कि वीडियो बना कर ही आप लोगों को बता देता हूँ आप सब के डाउट से दूर हो जाएंगे तो वीडियो पूरी देख कर जाना मैं आप लोगों से रिक्वेश्ट कर रहा हूँ कि वीडियो पूरी देख कर जाना इसकिप बिलकुल मत करना आप लोग इसकिप करके देखते हैं इसलिए बहुत कुछ मिस्स कर देते हैं और फिर बाद में कमेंट्स करके पूछते हैं तो चलिए बट वीडियो शुरू करने से पहले आप भाई लोग वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना आईसी ही अपडेट्स मैं आप लोगों को देता रहता हूँ तो लेट्स बिगैन बात करते हैं कमालिका चंदा की टाप लेबल स्रीज को लेकर तो कुछ भाई मुझसे पूछ रहे हैं कि कमालिका चंदा की अंकट स्रीज आएगी या नहीं और ये क्योरी कई भाई लोगों की है तो आज मैं सबके डाउट्स दूर कर दूँगा वीडियो पूरा देखना लाश तक बने रहना तो मैं आप लोगों को बता दूँ कि फिलाल तो कमालिका चंदा इस समय बहुत ही कम स्रीज कर रही हैं इनकी नार्मल श्रीजी जल्दी देखने को नहीं मिल लही हैं हलाकि अभी रिसेंट में इनकी दो स्रीज आई है रैबिट पर और कंगन पर मैंने अपडेट दिया था आप लोगों को अगर आप लोगों ने देखा हो तो अब ऐसे में इनकी Uncut series देखने को मिलेगी तो मुझे तो नहीं लगता कि इनकी Uncut series इधर देखने को मिलेगी यानि इनकी Top Level की series इधर देखने को नहीं मिलेगी और ऐसी कोई update भी नहीं है मुझे मैंने आप लोगों से बताया था फिर भी आप लोग पूछ रहे हैं तो मुझे ये वीडियो बनानी पड़ी हाँ इनकी कुछ पुरानी series है जो इन्होंने स्टार्टिंग में ही की थी जिसे कह सकते हैं कि Top Level की series है हलांकि मूड की तरह तो नहीं है बट नौरसा पर या यास्मा पर जैसी series देखने को मिलती है या सीमी अंकट कह लीजिए वह इसी series देखने को मिली है ओल्ड series है और मैंने आल्रेडी पहले ही इस पर वीडियो बना दिया है इनकी ओल्ड series को लेकर कि कौन कौन सी series है तो अगर आप लोगों ने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी है तो जाकर देख सकते हैं मैं इसी वीडियो के end में वो वीडियो लगा दूँगा तो उम्मीद है कि अब आप लोगों के सारे doubts दूर हो गए होंगे तो बस अब आप लोगों को ये updates कैसी लगी